Dear students, Namaskar B.S.C. Part 1st, Physical Chemistry की unit है हमारी Gase State उसका next part है हमारा आज Interpretation of Deviation from Wonderwall Equation और Explanation for the Deviation of Real Gase Others Gase और वास्तिविक Gase में विचलन क्यों है वो हम पढ़ेंगे Wonderwall Gase Equation से Explanation उसका Explanation हमने यह पढ़ा कि Z versus P के बीच में कर उपलोट करने पर Z क्या यहाँ पर संपी डिता गुणा compressibility factor तो हमारा किसी भी gas के लिए generally most of gas के लिए Z की value पहले कम होती है फिर noon time होके बढ़ती है hydrogen और helium के case में यह लगातार बढ़ती है ऐसा क्यों होता है यह पढ़ेंगे हम वांडरवाल gas equations है जब pressure की value जादा नहीं है तो हमारा Z की value क्या हो रही है कम हो रही है तो ऐसा क्यों होँ है pressure की value जादा नहीं है तो अनू स्वतंत्र विचरण कर सकते है जब अनू स्वतंत्र विचरण कर सकते है तो यहाँ पे V means volume होँ है तो आपको B जो है volume is very very greater than B तो अपवर्जित छेत्र का अपवर्जित आयतन है वो बहुत कम है इसलिए हम इसे negligible मान सकते है यह हमारा एक मोल real gas के लिए वांडरवाल gas equation है that is the P plus A upon V square V minus B is equal to RT यहाँ पे अगर यहाँ पे जो है आपका V को B की value negligible है तो यहाँ पे हम लिख सकते है P plus A upon V square V is equal to RT इसे solve करने पे यह आएगा और यहाँ पे इस तरह rearrange कर सकते हैं आप देखे pressure बढ़ाने पे जब pressure ज़्यादा नहीं है तो pressure बढ़ाने पे क्या होगा volume कम होगा volume कम होगा तो A upon V का मान क्या होगा यह कम होगा तो A upon V का मान बढ़ेगा और A upon V का मान बढ़ेगा तो यह minus में है ना इसकी value minus में है तो यह ज़्यादा हो जाएगा यह RT में से कम होगे और PV का मान आपका कम हो जाएगा तो यहाँ पे आपका pressure ज्यादा नहीं है तो आपका pressure बढ़ाने पे pressure की कम range में pressure बढ़ाने पे Z की value कम होती जा रही है अब pressure is too high next step pressure बहुत ज्यादा है pressure ज्यादा है इसका मतलब volume कम है volume कम है तो B को ignore नहीं किया जा सकता और B को ignore नहीं किया जा सकता लेकिन यहाँ पे दाब बहुत ज्यादा है pressure बहुत ज्यादा है इसलिए A upon B square को हम neglect कर सकते हैं तो हमारे पास equation आई यह और इसे rear range करने पे यह आएगा अब यहाँ पे देखे pressure increase करने पे PV कमान क्या होगा बढ़ेगा PV कमान बढ़ने पे PV की value भी बढ़ेगे तो देखें यहाँ पे pressure ज्यादा होने पे आपका Z की value बढ़ रही है अब देखें next है आपका hydrogen और helium के case में लगातार बढ़ रहा है ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि when temperature hydrogen और helium के लिए देख लेते expansional expansional behavior बहुत कम है hydrogen और helium का mass कम होने पे उनका अणों का point mass कम है जिसके कारण उनके बीच में intermolecular force of attraction कम है इसके कारण आपका attraction जो factor है आपका A upon V square यह negligible हो जाएगा hydrogen और helium के case में और यह negligible होने पे हमारा जो equation है A upon V square यह क्या हो जाएगा? P into V minus V RT is equal to RT और इसे solve करने पे यह आएगा और यानि pressure बढ़ाने पे आपका PV कमान बढ़ जाएगा means PV कमान बढ़ जाएगा तो hydrogen और helium के case में यह लगाता बढ़ेगा next है हमने का कि temperature उच इताब पर क्या होगा? सभी gas वास्तिवी gas की तरह है विवहार जो सभी वास्तिवी gas है real gas की तरह विवहार करती है ऐसा क्यों? temperature जादा होने पर volume का मान भी जादा हो जाएगा क्यूंकि अड़ों में kinetic energy बढ़ जाएगी और A upon V square का मान बहुत कम हो जाएगा और volume का मान बढ़ने से B को भी हम neglect कर सकते हैं तो हमारे पास जो equation आएगी this is the PV is equal to Rd जो की आपकी ideal gas equation है next है आपका isotherm of real gas critical phenomenon isotherm का मतलब है समताप means P versus V के बीच में curve load करेंगे temperature constant पे हमने यह देखा था ideal gas में आपका temperature constant होता है boil name के according तो इस तरह का curve आता है the curve obtained by Andrew experiment यह Andrew experiment के अनुसार above 31 यह CO2 के लिए CO2 as a example हम पढ़ रहे हैं above 31.1 degree centigrade isotherms resemble that an ideal gas 31.1 degree centigrade के उपर जो isotherm है किस की तरह है आपका as a ideal gas की तरह है below 31.1 degree centigrade the isotherm are node rectangular hypergola इस तरह आपका isotherm होगा ऐसा क्यों है यह देखते हैं फो में है गेस इस फो में EF में next the portion FG shows condensation condensation मतलब आपका यहाँ पे gas और liquid दोनों फो में है और the portion GH किस फो में है represent the liquid phase of CO2 यहाँ पे आपका CO2 किस में gas जो है किस में change हो गया जैसे यसे temperature बढ़ रहा है यह देखें लेटरोजन यह कम होता जा रहा है कम क्यों होता जा रहा है इसको पढ़ते हैं at the temperature TC TC means critical temperature this plateau becomes a point volume at at that point that is VC critical volume and pressure at that point that is PC critical pressure means आपका जैसे यसे temperature बढ़ रहा है है देखिए 13.1 degree centigrade से 48.1 degree centigrade की तरफ जाने पे यह जो region है condensation region यह कम होता जा रहा है यहाँ पे particular एक temperature ऐसा है जहाँ पे यह जो region है ना यह point में सिमट गया इस temperature को हम कहेंगे critical temperature क्रांतिक ताप क्रांतिक ताप वह ताप है जिसके उपर किसी भी gas को liquid में नहीं बदला जा सकता और क्रांतिक ताप के नीचे सभी gas को liquid में बदला जा सकता है तो यहाँ पे TC, PC and VC are collectively known as critical constant it is greater than TC, gas cannot be compressed into liquid, means आप pressure increase करके gas को volume कम हो जाएगा लेकिन gas आपकी liquid में change नहीं होगी किस temperature पर? critical temperature पर critical temperature के उपर critical temperature पर जो volume है उसे हम कहेंगे VC और critical temperature के आपका उपर जो pressure है उसे हम कहेंगे critical pressure PC यानि TC, PC and VC are collectively known as critical constant तो यहाँ पे यह आपका यह जो area है C, G, P, F, B यह area temperature बढ़ाने पे क्या हो रहा है? कम हो रहा है अब यहाँ पे यह area क्या है? condensation यहाँ पे किस form में है? आपका liquid form में है अब हमारे पास दो तरह है कि हम पहले मानते थे एक तो आपका permanent gas है temporary gas permanent gas को हम मानते थे hydrogen और helium temporary gas CO2 है इस तरह की सारी gas को हम temporary gas कहते है क्योंकि उनको pressurize करने पे वह क्या हो जाती? अब क्या है? अब हमें पता चल गया TC के उपर कोई भी gas है क्योंकि इनका TC की value बहुत कम होती है hydrogen और helium hydrogen है nitrogen है oxygen है उनकी TC की value बहुत कम होती है negative होती है और temporary gas की TC की value ज्यादा होती है इसलिए जैसे CO2 है उसको आसानी से आप liquid में change कर सकते हो normal condition में अब यहाँ पर आपका है अवस्ता सांतत्य continuity of state अवस्ता सांतत्य का मतलब है कि बिना बिना liquid liquid को sorry liquid को बिना आप liquid plus gas जो condensation की स्तधी है इसके बिना आप gas में change कर दो या gas को आप pressurize करके आप क्या कर दो बिना condensation means दो वस्ता है ना इसमें condensation में liquid और gas इसके अलावा इनकी स्तिती आए बिना आप किसमें convert कर दो इसको liquid में convert कर दो देखिए यहाँ पर अपन pressure increase कर रहे pressure increase कर रहे तो आपका volume कम हो रहा अब यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर एक इसमें condensation में दोनो अवस्ता है यानि आप volume तो कम हो रहा है लेकिन एक pressure हमारा constant हो गया क्यों हो गया क्योंकि यहाँ पर volume और आपका जो gas है और आपका liquid है दोनों क्या है दोनों अवस्ताओं में उपस्तित है gas और इसलिए हमारा क्या हो गया volume तो कम हो रहा है लेकिन pressure आपका इस range में constant है और next अपन C और D की बात करें तो यहाँ पर क्या है आपका volume कम नहीं हो रहा लेकिन pressure बढ़ रहा है क्योंकि आपका जो liquid में है अणों के बीच की दूरी बहुत कम होती है इसलिए उसको ज्यादा pressurize नहीं कर सकते यानि pressure बढ़ाने पर उसका volume आपका क्या होगा ज्यादा कम नहीं होगा यानि यह state line ही आएगा हमारे पास अब यहाँ पर continuity of state में क्या करें जैसे हम यहाँ पर point x ले ले इस point को x ले ले इस point पे हमारा क्या है किस form में है gases form में है अब क्या करें अपन इसका pressure बढ़ाते है pressure बढ़ाते है और volume को constraint रखते है pressure बढ़ाया volume को constraint रखा क्या किया तो temperature बढ़ गया temperature बढ़ गया न हमारा temperature और point को यहाँ तक लिया आए TC के उपर लाते ही क्या होगा यह अपना इस point पे लिए है y point पे लिए है अब उसके बाद हमने क्या किया उसके बाद हमने क्या किया अब इधर लेगे इसको यहां तक लिए है ना x से y यह मान लिया y अब उसके बाद अपन इधर चले इधर चले कैसे चले means volume कम हो रहा है और pressure आपका constant है volume कम हो रहा है pressure constant मतलब temperature क्या हो रहा है कम हो रहा है और कहां तक लेगे है अपन इस temperature को मालना ही यहां तक लेगे कितना temperature अपना यह है 21.5 degree centigrade हम चले यहाँ पे चले 13.1 degree centigrade से चले और हमने क्या बढ़ाया volume constant रहा pressure बढ़ाया temperature बढ़ाया 48.1 degree centigrade पे आगया 48.1 degree मतलब आपको TC के उपर ले जाना है और फिर अपन क्या कि अपने pressure को constant रखा और volume कम किया कैसे कर सकते है temperature down कर दो temperature down करने के बाद तो हमारा क्या आया और हम आगे इस पे यानि 21.5 degree यानि अब क्या थे यहां चले थे क्या थी gas थी यहां से यहां चले तो क्या बने गए liquid यानि बिना इस अवस्ता के बिना इस अवस्ता के जिसमें दोनों अवस्ता हैं संग्रान अवस्ता हैं जिसमें gas और liquid दोनों वस्ता हैं उसके बिना क्या आगया हमारा लिक्विड स्टेट आ गई ऐसे ही सेम लिक्विड से बिना इन दोनों वस्ताओं के हम गेस में चेंज कर सकते हैं